So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Zee Media Corporation के बारे में। So guys, Zee Media Corporation में अगर देखा जाए तो एक छोटा सा एक शेयर है, एक penny stock की कैटेगरी में हम रखते हैं और तेईस रुपये का शेयर यहाँ पर प्रॉफिट देगा छः गुना, छः गुना प्रॉफिट आपको दे सकता है गाइस, और रातों रात बिल्कुल ही अमीर बना देगा अगर इसने ब्रेकआउट दिया तो। सो गाइस, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ब्रेकआउट की, तो ब्रेकआउट की बात हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि एक ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल पे ये स्टॉक खड़ा है, ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल ये बना रहा है जहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो बिल्कुल यहाँ पर अभी ये तेईस रुपये का है, यहाँ से जंप लगा कर ये सौ रुपये के ऊपर ये स्टॉक जाने वाला है आने वाले कुछ दिनों में। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर Zee Media Corporation आपको दमदार रिटर्न दे सकता है आने वाले कुछ दिनों में। तो यहाँ पर कैसे रिटर्न देगा, कहाँ पर हमें बाय करना है, तो काफ़ी कुछ बातें होंगी आज इस वीडियो में। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Zee Media Corporation के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो हम आ गए हैं स्टॉक के ऊपर। इसका पूरा नाम Zee Media Corporation Ltd है, और वही अगर देखा जाए तो स्टॉक में जो इसका क्लोजिंग दी थी इसने कल के दिन, तो वो क्लोजिंग दी है बाईस रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे। और यहाँ पर वही अगर देखा जाए तो एक हल्की सी गिरावट हमें देखने को मिली है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फिफ्टी पैसे के हिसाब से, पचास पैसे तक से भी नीचे की गिरावट हमें देखने को मिली है। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंट के हिसाब से स्टॉक गिरा हुआ है। अब बात करते हैं इसके चार्ट की, तो चार्ट को आप ध्यान से समझना गाइस, क्योंकि चार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी स्टॉक के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम आ गए हैं यहाँ पर Zee Media Corporation के चार्ट के ऊपर, और यहाँ पर एक्चुअल में हो क्या रहा है तो यहाँ पर आपको एक पैटर्न दिख जाएगा। उस पैटर्न का नाम है एक राइजिंग वेज पैटर्न, और उस पैटर्न को हम बेयरिश पैटर्न भी कहते हैं। बट यहाँ पर पिक्चर थोड़ी अलग है, यहाँ पर ब्रेकआउट का सिनेरियो है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में कुछ इस तरीके के पैटर्न क्रिएट हो रहे थे, और उसी पैटर्न में हमें यहाँ पर एक राइजिंग वेज पैटर्न दिखा, तो हमने कुछ इस तरीके का यहाँ पर पैटर्न बनाया है। और तब भी हम कंफर्मेशन के हिसाब से चल रहे थे, और मैंने क्लियरली बोला था कि इसमें एक ब्रेकआउट का सिनेरियो आएगा तभी हमें बाय करना है कंफर्मेशन के साथ, विदाउट कंफर्मेशन हमें बाय नहीं करना है। हालांकि जो रिस्क लेना चाहते थे उन्होंने मैंने बोल दिया था कि नौ रुपये के आसपास आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तब आप बाय कर सकते हो, क्योंकि इसमें कप एंड हैंडल जैसा टाइप पैटर्न हमें बनता हुआ नज़र आ रहा था। मैंने प्रीवियस वीडियोस में वो बताया भी है। और यहाँ पर जिन जिन लोगों ने बाय किया होगा उन्हें बिल्कुल अच्छे रिटर्न्स आए होंगे। यहाँ पर लगभग स्टॉक अभी तेईस रुपये के आसपास चल रहा है। और गाइस यहाँ पर बिल्कुल आप देख सकते हो स्टॉक में एक्चुअल में हो क्या रहा था। यहाँ पर बिल्कुल रेजिस्टेंस सपोर्ट का जो गेम है वो ऑन था, बिल्कुल अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में चल रहे थे। आप देख सकते हो अपसाइड डाउन मोमेंटम्स है।
और उसी की बदौलत अगर आप देखोगे तो स्टॉक में क्या हुआ, यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक ब्रेकआउट मिला है और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक कंटिन्यू ऊपर जा रहा था। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो गाइस यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सीधा ऊपर की ओर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर नीचे भी आता है तो कोई दिक्कत नहीं, ऑलरेडी ये कंसोलिडेट कर चुका है, कई बार यहाँ पर कंसोलिडेट किए हैं। तो जहाँ जहाँ कंसोलिडेट स्टॉक ने किया था मैंने तब भी बोला था बाइंग के लिए, क्योंकि यही एक उम्मीद होती है कि स्टॉक ऊपर जा रहा है, नहीं तो अगर कंटिन्यू ऊपर की रैली बनाता है तो उसी तरीके से प्रॉफिट बुकिंग भी आती है गाइस। तो यहाँ पर स्टॉक में अगर देखा जाए तो यहाँ से ऊपर जा रहा है, बट ये जो मैंने यहाँ पर जो डॉट वाली लाइन है बनाई है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो कैसे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर जैसे हमने बोला है कि छः गुना आपको प्रॉफिट हो सकता है, तो गाइस यहाँ पर मान लो कि ये बीस रुपये के आसपास ये चल रहा है, स्टॉक का कीमत चल रहा है। वही अगर देखा जाए तो हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर भी हमारा टारगेट जा सकता है। तो यहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा डबल रिटर्न आपको मिल सकता है छः के हिसाब से, अगर अस्सी रुपये तक के रिटर्न्स भी आपको मिल सकते हैं। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखो तो सौ रुपये के आसपास से यहाँ पर स्टॉक नीचे आया था, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लिया था, तो ऑलरेडी ये लगभग इसी ट्रेड लाइन से तीन बार रेजिस्टेंस ले चुका है। सो गाइस यहाँ पर अगर इस स्टॉक में ब्रेकआउट मिल जाता है, यहाँ पर अगर हमें ब्रेकआउट मिल जाता है तो यहाँ से जो रैली आएंगी काफ़ी शानदार रैली रहने वाली है। एक penny stock है गाइस, तो बिल्कुल तगड़े रिटर्न आपके बन सकते हैं। यहाँ से अगर ये ऊपर जाता है तो बिल्कुल बेझिझक आप इसे खरीद सकते हो। तो गाइस यहाँ पर बिल्कुल सौ रुपये के ऊपर टारगेट आपका रहने वाला है। As a short term target चालीस से पचास रुपये का आप रख सकते हो। स्टॉक दमदार है, मार्केट कैप के हिसाब से one point thirty five thousand crore का मार्केट कैप है। वही अगर प्राइस परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, आप देख सकते हो अपसाइड की ओर जाते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर वॉल्यूम्स तगड़े आ रहे हैं, यहाँ पर दो करोड़ से भी ज़्यादा की ट्रेड वैल्यूज है डेली। तो गाइस बिल्कुल आप Zee Media Corporation पे यहाँ पर चांस ले सकते हो। वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.